हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, कुछ दिनों पहले मैंने आपसे एक सवाल पूछा था java से रिलेटेड कि मेरा जो क्वेश्चन था वो ये था कि the interpreter are platform dependent या इंडिपेंडेंट, ठीक है। तो क्या होता है Interpreter, ये platform dependent होता है या platform independent होता है? तो बहुत सारे लोगों ने इसका सवाल, इस सवाल का जवाब दिया था, ठीक है। तो आज हम क्या करेंगे, इसका एक छोटा सा एनालिसिस करेंगे, एग्जैक्टली इसका आंसर है क्या, इसका सही जवाब क्या है, हम वो हम यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे, राइट। तो स्टार्ट करते हैं। देखो, आप सबको पता होगा java का जो भी सोर्स कोड होता है उसको हम कैसे एग्जीक्यूट करते हैं, उसका क्या-क्या प्रोसेस होता है, ठीक है। तो इसी डायग्राम को हम फॉलो करेंगे और इस डायग्राम को मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। पार्ट वन आप इस तरफ देख सकते हो और पार्ट टू आप इस तरफ देख सकते हो। ओके, जस्ट ए मिनट दोस्तों, यहाँ पे एक छोटा सा चीज़ मैं ले लेता हूँ। ओके फाइन, तो यहाँ पर आप देखो, अग-, अगर हम पार्ट वन की बात करें, ठीक है, यहाँ पर ये वाला कलर इसमें हम ले लेते हैं, which colour, blue, fine, okay. तो यहाँ पर अगर हम पार्ट वन की बात करें, देखो पार्ट वन की अगर हम इसकी बात करें ना, तो पार्ट वन में क्या होता है, सबसे पहले हमारा होता है स्टेप नंबर वन, ये होता है हमारे पास क्या होता है, सोर्स कोड होता है, ठीक है। आपको पता है सोर्स कोड, जो भी आप java के सोर्स कोड एक नोटपैड में लिखते हो और लिखने के बाद क्या करते हो, डॉट java से उसका एक्सटेंशन होता है, उसके आप सेव कर देते हो, ठीक है। तो ये तो हमारा पूरा सोर्स कोड हो गया, जो कि एक तरह से हाई लेवल लैंग्वेज होता है इसमें ना, तो ये सोर्स कोड होता है। अब इस सोर्स कोड को हम क्या करेंगे, हमारे पास होता है compiler, number two, step number two हमारे पास होता है कंपाइलर। अब कंपाइलर क्या करेगा, java में जो कंपाइलर होता है उसका नाम क्या है, java सी कंपाइलर। ये कंपाइलर क्या करेगा, जो भी आपका सोर्स कोड है ना, जो भी आपने हाई लेवल सोर्स कोड लिखा है, उस सोर्स कोड को वो क्या करेगा, कंपाइल करेगा, ठीक है, कन्वर्ट करेगा। किसमें कन्वर्ट करेगा, जब वो कन्वर्ट करेगा तो क्या बनाएगा, ये वो बनाएगा एक तरह का बाइट कोड। क्या बनाएगा, आफ्टर कन्वर्जन कंपाइलर क्या करेगा, सोर्स कोड को कन्वर्ट करके बाइट कोड में कन्वर्ट करेगा। बाइट कोड यानी कि इसको, इसका जो एक्सटेंशन होगा बाइट कोड का डॉट क्लास होगा, ठीक है। अब ये जो बाइट कोड होता है ना, बाइट कोड आपका क्या होता है, बाइट कोड आपका platform independent होता है, राइट। आपका बाइट कोड जो होता है platform independent, आप इस बाइट कोड को किसी भी platform पे ले जाके आप इसको एग्जीक्यूट कर सकते हो। ओके, तो ये तो पार्ट वन की बात हो गई। पार्ट वन में क्या होता है, हम हाई लेवल लैंग्वेज को हम बाइट कोड में कन्वर्ट कर देते हैं और जो बाइट कोड होता है हमारा वो platform independent होता है, राइट। अब आगे बढ़ते हैं, अब हम चलते हैं अपने पार्ट टू की तरफ। अगर हम पार्ट टू की बात करें, पार्ट टू में क्या होता है, सबसे पहले हम जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम हम यूज़ कर रहे हैं, चाहे हम विंडो यूज़ कर रहे हैं, मैक यूज़ कर रहे हैं, लिनक्स यूज़ कर रहे हैं, कोई सा भी ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, तो भाई उस ऑपरेटिंग सिस्टम में ना हमारे पास क्या ये जेवीएम होना चाहिए, उसका एनवायरनमेंट कॉन्फ़िगर होना चाहिए हमारे उस, उस विंडोज़ पे, राइट। तो जेवीएम क्या करता है, जेवीएम का टास्क क्या होता है, जेवीएम के अंदर आपको मिल जाते हैं class loader. Okay, class loader क्या होता है भाई, देखो यार, जो भी हमने ये ना सोर्स कोड हमने ये बनाया ना, ये वाला सोर्स कोड अगर आपको याद होगा, तो ये जो सोर्स कोड हमने लिखा है, हो सकता है इस सोर्स कोड में हमने कई सारे क्लासेस, चार पांच क्लासेस यूज किए हुए हैं। तो बिफोर ना, before converting byte code to machine code हमें क्या करना पड़ेगा, क्लास लोडर का काम क्या होता है कि सोर्स कोड में कितने क्लासेस आपने यूज किए, सारे क्लासेस को आप एक बार लोड कर लो फटाफट। चलो ठीक है, वो आ गए। अब एक बात आता है आपका byte code verifier. Byte code verifier का क्या काम होता है भाई, जो हमने ये वाला जो बाइट कोड हमने क्रिएट किया ना, ये वाला बाइट कोड, इस वाले बाइट कोड में जो भी हमने कन्वर्ट किया है क्या वो सोर्स कोड में, देखो सपोज कि सोर्स कोड में हमने एक लाइन लिखा है system dot out dot print. अब system dot out dot print को अगर हम बाइट कोड में कन्वर्ट करेंगे तो क्या वो सारी चीज़ें एग्जैक्टली सही कन्वर्ट हो रही हैं? तो यहाँ पर ये ना बाइट कोड वेरीफायर, इसका काम क्या होगा कि जो भी बाइट कोड में जो भी आपने कन्वर्ट किया है हाई लेवल से बाइट कोड में, तो उसको आप एक बार वेरीफाई कर लो, क्रॉस चेक कर लो कि क्या कन्वर्जन सही हुआ है या नहीं, या फिर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ओके, अब अगर आपका बाइट कोड वेरीफाई हो जाता है करेक्टली, तब यहाँ पर आता है आपका Interpreter का काम। भाई Interpreter का काम अब आ गया। अब Interpreter का काम क्या है आपका, बाइट कोड को लेगा और उसको लाइन बाय लाइन आपका मशीन कोड में कन्वर्ट करेगा। सिंपल सा काम होता है। और फिर यहाँ पर जिट कंपाइलर भी उसकी हेल्प करता है। ओके, अब Interpreter जो है अगर आप देखोगे इसके बाद, अगर आप इस सिनेरियो के बाद आओगे तो आपको मिल जाता है रन टाइम एनवायरनमेंट। तो रन टाइम एनवायरनमेंट क्या करेगा, ऊपर जितना भी प्रोसेस हो रहा है उस प्रोसेस को ये क्या करेगा, असिस्ट करेगा। भाई उसको गाइडलाइन देगा, उसका जो भी काम चल रहा है वो उसको, मतलब ये आपको क्या चाहिए, आपको एक रन टाइम एनवायरनमेंट चाहिए। Without run time environment you can not execute any programming. Okay, तो यहाँ पर क्या होगा, ये इसको असिस्ट करेगा रन टाइम एनवायरनमेंट। अब उसके बाद आपका आता है ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, ये सब कहाँ पर होगा, ऑपरेटिंग सिस्टम पे, और फिर आपका ये उसके बाद हार्डवेयर, ठीक है। तो अगर आप देखो यहाँ पर देखो ये सारा चीज हो कहाँ रहा है एग्जैक्टली, ये किस पे हो रहा है, ये हो रहा है ऑपरेटिंग सिस्टम पे हो रहा है मेरे भाई, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम पे। तो जो पार्ट बी वाला पोर्शन है ना, पार्ट बी वाला पोर्शन यहाँ पर क्या है, देखो सिंपल, अगर हम पार्ट ए को देखें तो पार्ट ए क्या कर रहा है, ये हाई लेवल जो आपका लैंग्वेज होता है Java language, high level language, high level language को क्या कर रहा है, लो लेवल लैंग्वेज, यानी यहाँ पे देखो बाइट कोड में कन्वर्ट कर दिया। बाइट कोड हमें पता है, बाइट कोड ऑलरेडी एक platform independent कोड है। तो अब यहाँ पर Interpreter क्या कर रहा है, Interpreter हाई लेवल को डायरेक्टली कन्वर्ट थोड़ी कर रहा है। Interpreter के पास तो ऑलरेडी लो लेवल, ऑलरेडी जो platform independent कोड है बाइट कोड, उससे वो मिलता है, ये कोड मिलेगा Interpreter को। अब Interpreter क्या करेगा, इस इंडिपेंडेंट कोड को वो एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर आपका जो Interpreter है ना, Interpreter आपका क्या है, ये है आपका platform dependent. तो आपका सही आंसर क्या है, platform dependent. Interpreter are platform dependent, क्योंकि जो आपका जेवीएम होता है ना, जेवीएम होता है बेसिकली, जेवीएम भी आपका होता है platform dependent होता है जेवीएम, ठीक है, क्योंकि विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए आपका जेवीएम कुछ अलग तरीके का होगा। अब मैक यूज कर रहे हो, वहां पे java का कोड करना है तो उसके लिए मैक का देखो सिंपल था ना, विंडो में आपका अलग सा इंस्टॉलेशन मिलता है, मैक के लिए आपका वो अलग सा इंस्टॉलेशन मिलता है, ठीक है, क्योंकि मैक और लिनक्स में आपका ई फाइल एग्जीक्यूट तो करते नहीं। तो हर ऑपरेटिंग सिस्टम, हर ऑपरेटिंग सिस्टम्स के लिए अलग अलग जेवीएम का कॉन्फ़िगरेशन होता है। तो यहाँ पर अगर आपसे कोई ऐसा कोई सवाल पूछे कि भैया आप बताओ Interpreter क्या है, platform dependent है या इंडिपेंडेंट है, तो आप उसको बता सकते हो भैया Interpreter आपका क्या है, वो platform dependent है, वो हर platform पे डिपेंड करेगा। यानी कि विंडो पे जो अब Interpreter है, फिर मैक पे जो Interpreter है, दोनों का आपस में तालमेल नहीं होगा, क्योंकि वो मैक के लिए स्पेशली डिजाइन किया गया होगा और वो विंडो के लिए किया गया होगा। तो एक छोटा सा यहाँ पे सिनेरियो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को प्लीज़ आप लाइक करना, और अगर आप नए हो चैनल पर तो subscribe कर लेना। और साथ ही साथ मैं आपको दो एक्स्ट्रा क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ। पहला क्वेश्चन हमारा ये है कि जेवीएम, java के अंदर जेवीएम क्या है? तो अगेन यहाँ पर आप देखो जेवीएम का क्या काम है। तो सिंपल, अगर हम पार्ट वन को देखें, पार्ट वन में हमें कहीं भी जेवीएम देखने को नहीं मिलता। अगर हम पार्ट बी देखें तो पार्ट बी में हमें सबसे पहले क्या मिलता है, जेवीएम, java वर्चुअल मशीन। तो java वर्चुअल मशीन हमारा क्या है, एक तरह का Interpreter है मेरे भाई, Interpreter. कंपाइलर क्या होता है, कंपाइलर जो हाई लेवल से लो लेवल में ट्रांसलेट करे। और कंपाइलर के दो पार्ट होते हैं, एक तो आपका मतलब ट्रांसलेटर दो तरीके होते हैं ना, ट्रांसलेटर का काम सोर्स कोड को कन्वर्ट करना, one language to another language, right. One high level, जैसे कि हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करना, जैसे काम होता है ट्रांसलेटर का, नॉट अ ट्रांसलेटर, कंफ्यूजन हो गई, जस्ट अ मिनट। ट्रांसलेटर हमारा क्या होता है कि सोर्स कोड को एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करना। अब इसके दो टाइप, कंपाइलर और Interpreter. कंपाइलर क्या करेगा, हाई लेवल से लो लेवल में कन्वर्ट करेगा, और वहीं पर Interpreter भी यही काम करता है। पर Interpreter को अगर java की बात करें तो उसको क्या बाइट कोड चाहिए, बाइट कोड को लेगा फिर उसको नेटिव कोड में कन्वर्ट करेगा, राइट। पर अगर हम बात जेवीएम की कर रहे हैं तो जेवीएम क्या है, जेवीएम एक तरह का आपका Interpreter है, राइट, Interpreter, क्योंकि जेवीएम के अंदर ही आपका ये Interpreter का फंक्शनलिटी यहाँ पर आपको दिखता है। और जेवीएम के अंदर कभी भी क्या एग्जीक्यू, हम कभी भी कन्वर्जन नहीं करते, कंपाइलेशन नहीं करते, हम सिर्फ कोड को रन करते हैं, कंपाइल करते हैं, बाइट कोड से हम नेटिव कोड में जाते हैं, फिर रन टाइम एनवायरनमेंट, फिर उसके बाद हमारा आउटपुट हमें मिल जाता है, ठीक है। तो अगेन ये क्वेश्चन आपका बहुत काम आ सकता है आपके किसी भी इंटरव्यू में कि जेवीएम क्या है। आप सिंपली बोलोगे, आपका आपके सामने चार ऑप्शन दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी कि हाँ भाई ये एक Interpreter है, ये सही जवाब है, ओके। अब एक दूसरा सा क्वेश्चन मिल जाता है कि भाई यहाँ पर लिखा है कि फॉलोइंग हमारे पास चार पांच स्टेटमेंट हो सकते हैं और उसमें से कहेगा कि भाई इसमें बताओ जेवीएम से रिलेटेड ऐसा कौन सा स्टेटमेंट है जो ट्रू है, ठीक है। तो देखो जेवीएम से रिलेटेड आपके क्या क्या स्टेटमेंट हो सकते हैं, पर यहाँ पर मैं दो ऐसे स्टेटमेंट बता रहा हूँ जो मोस्टली कॉमनली होते हैं सबके लिए। तो पहला काम क्या करता है, जेवीएम करता है कंपाइल बाइट कोड को और फिर कन्वर्ट करता है नेटिव कोड में। ये दो काम होता है, बाइट कोड कन्वर्ट कर, कन्वर्ट करता है उसको नेटिव कोड में, एंड देन उसको क्या करेगा, एग्जीक्यूट करेगा, किसको, नेटिव कोड को करेगा। नेक्स्ट नंबर टू होगा आपका कि जेवीएम जो होगा वो आपका इंटरप्रिट करेगा बाइट कोड को और लाइन बाय लाइन, और ये जो सिनेरियो होता है लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट करता है और उसके बाद जो उसका आउटपुट आएगा वो आपको मिल जाएगा एट द लास्ट में। तो ये दो सिनेरियो आपको मिल जाते हैं आपके इस बाइट कोड में, और सॉरी जेवीएम के अंदर, ठीक है। तो अगर ये दो ऑप्शन आपको आ रहे हैं उस ऑप्शन में तो इनमें से आप इस, ये दोनों सेलेक्ट कर लीजिएगा, ये दोनों ही के दोनों ही आपके ट्रू यानी सही जवाब हैं, ओके। तो आई होप कि आपको इस वीडियो, ये वीडियो आपके लिए पसंद आया होगा और आपके जो भी कमेंट या सुझाव हैं आप मुझे कमेंट में दे सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों टेक केयर, बाय बाय।